Hello everyone, welcome again, welcome to my YouTube channel UTUG Education. Myself Aman. तो देखिए आज की इस वीडियो के अंदर अपने करने वाले हैं Exercise 4 का Question 6। इससे पहले वाले वीडियो के अंदर अपने क्वेश्चन 1 टू 5 कर चुके हैं। अगर आपने अब तक नहीं देखा तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या है, find the cube roots of the following number by prime factorization method. ठीक है, देखिए कंपेयर करते हुए चलेंगे क्यूब को क्यूब से, सॉरी स्क्वायर को क्यूब से और स्क्वायर रूट को cube root से। ठीक है, अब देखिए मैं अगर अपने बात करें किसी भी नंबर का जब हम प्राइम फैक्टराइजेशन करते थे, अगर उसका स्क्वायर रूट फाइंड करना था तो हम उसका बनाते थे पेयर। ठीक है, दो नंबर्स का पेयर बनता था। लेकिन अगर अपने इसका फाइंड करना है cube root तो हमें फाइंड करना पड़ेगा इसका ट्रिपलेट। अब ट्रिपलेट का मतलब वो नंबर जो है वो तीन टाइम मल्टीप्लाई होना चाहिए, तीन बार उसका आना चाहिए। अगर वो तीन बार उसका ट्रिपलेट बनता है तो उसमें हम एक नंबर निकाल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं यहाँ पर 8 की, 8 का हमें फाइंड करना है क्या, cube root. ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या लिखते हैं इसको 8 को 2 इंटू 2 इंटू 2। तो यहाँ पर ट्रिपलेट किसका है, 2 का ट्रिपलेट है और बाहर क्या आएगा, सिर्फ 2। तो यहाँ पर अगर अपने बात करें तो cube root of 8 is equal to 2। ठीक है, यही अगर अपने बात करते हैं स्क्वायर रूट की, तो यहाँ पर देखिए 4 है तो इसे हम लिखते थे 2 इंटू 2 और यहाँ पर क्या आ जाता था 2। मतलब 4 का स्क्वायर रूट होता है 2 और 8 का cube root होता है 2। तो यहाँ से हम जो इसको कंपेयर करके कर सकते हैं, समझ सकते हैं कि इसमें ऐसा क्या है, cube root में और स्क्वायर रूट में क्या डिफरेंस है। ठीक है, तो चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर 1। यहाँ पर क्या है आपके पास 125। देखिए वही यूनिट डिजिट 5 है तो 5 से ट्राई करेंगे। 5 2 जा 10, माइनस करने पर 2, ऊपर से आया 5, 5 जा 25। अगेन 5 से करेंगे, 5 5 जा 25, 5 से करने पर 1। तो यहाँ पर देखिए आपका ट्रिपलेट बन रहा है किसका, 5 का। ठीक है, इस 5 के ट्रिपलेट में से एक 5 निकल जाएगा। इट मीन इसे हम ऐसे लिख सकते हैं is equal to 5 is your answer. ठीक है, तो स्टूडेंट्स जो फर्स्ट है इसका जो cube root है आपके पास क्या आ जाएगा, 5 आ जाएगा। अब अपने बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। यहाँ पर देखिए क्या है, 3 4 3। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चंस अगर आप देखेंगे तो आपको थोड़े से याद आएंगे कि ये 2 से डिवाइड नहीं हुआ था, ये 3 से डिवाइड नहीं हुआ था, 5 से डिवाइड इसको कर नहीं सकते क्योंकि यूनिट डिजिट ना तो 0 है ना 5 है, तो इसे हम ट्राई करेंगे 7 से।
ठीक है, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, माइनस करने पर आपके पास आया सिक्स और ऊपर से आया थ्री, एंड नाइन जा सिक्सटी थ्री। फिर सेवन से करेंगे, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, अगेन सेवन से करेंगे तो वन टाइम्स। तो यहाँ पर वही ट्रिपलेट बन रहा है सेवन का, तो इसे हम कैसे लिखेंगे देखिए, is equal to seven is your answer. ठीक है स्टूडेंट्स, एंड नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है आपके पास, टू सेवन फोर फोर। अब देखिए लास्ट में यूनिट इवन नंबर है तो हम इसको टू से ट्राई कर सकते हैं, करते हैं। देखिए टू वन जा टू, सेवन आया, टू थ्री जा सिक्स, माइनस करने पर वन, ऊपर से आया फोर, सेवन जा फोर्टीन, टू जा फोर। अगेन टू से करते हैं, टू सिक्स जा ट्वेल्व, माइनस करने पर वन, ऊपर से आया सेवन, एट जा सिक्सटीन, माइनस करने पर ट्वेल्व, सिक्स जा ट्वेल्व। अगेन टू से टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स। अब यहाँ पर देखिए थ्री फोर थ्री हो गया, as it is question number seven, sorry question number two. Seven से करेंगे फोर्टी नाइन, अगेन सेवन से करेंगे सेवन और सेवन से करने पर वन। तो यहाँ पर देखिए एक तो ट्रिपलेट बन रहा है आपका टू का और दूसरा ट्रिपलेट यहाँ पर बन रहा है हमारे पास सेवन का। तो इसे हम कैसे लिखेंगे, cube root of two seven four four is equal to two into two into two into seven into seven into seven. इन दोनों में से एक तो ट्रिपलेट का निकलेगा टू और एक निकलेगा सेवन, सेवन into two fourteen is your answer. ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर टू सेवन फोर फोर का जो cube root है वो आपके पास क्या आ जाएगा, फोर्टीन आ जाएगा। नेक्स्ट करते हैं देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, थ्री थ्री सेवन फाइव। ठीक है, टू से तो हो नहीं सकता, थ्री से ट्राई करते हैं। थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, सेवन आया ऊपर से, थ्री टू जा सिक्स, माइनस करने पर वन, ऊपर से आया फाइव, फिफ्टीन, फाइव जा फिफ्टीन। आई होप मैं जैसे डिवाइड कर रहा हूँ आपको समझ में आ रहा होगा और आप भी ऐसा ही करने की ट्राई कर रहे होंगे। अगर आप ऐसे करके डिवाइड करने लग गए एक एक नंबर का तो आपको बहुत ही ज़्यादा एक एक सम के अंदर आपको पंद्रह से बीस बीस मिनट लगेंगे। ठीक है, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, आप इसको शॉर्ट वे के अंदर करना सीखना है। ठीक है, अगेन देखिए क्या ये थ्री से डिवाइड होगा, ट्राई करते हैं। थ्री थ्री जा नाइन, माइनस करने पर टू, ट्वेंटी टू, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, माइनस करने पर वन, ऊपर से आया फाइव फिफ्टीन, फाइव जा फिफ्टीन। अगेन थ्री से करते हैं, थ्री वन जा थ्री, ऊपर से आया सेवन, थ्री टू जा सिक्स, माइनस करने पर वन, ऊपर से आया फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब देखिए वन ने ट्वेंटी फाइव, हमने हमें अभी क्वेश्चन नंबर वन किया था, किसका था, फाइव से हो रहा था, इसे हम फाइव से कर देते हैं। देखिए ये जाएगा ट्वेंटी फाइव टाइम्स, अगेन फाइव से जाएगा फाइव टाइम्स और ये फाइव से जाएगा वन टाइम्स। अब यहाँ पर अगर अपने बात करें cube root की, three three seven five is equal to three into three into three into five into five into five. तो यहाँ से आ जाएगा three into five, it means fifteen is your answer. Question number four का जो आंसर है आपके पास स्टूडेंट्स क्या आ गया, फिफ्टीन। नेक्स्ट देखिए question number five, minus seven hundred twenty nine. चलिए देखते हैं। अब देखिए सिंपली है, माइनस है, cube root करने पर भी जो आंसर है आपके पास क्या आएगा, माइनस ही आएगा। तो एक बार माइनस को हम छोड़ देते हैं और सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन को देखते हैं। तो उसे जाएगा नहीं, यूनिट डिजिट इवन नहीं है, थ्री से ट्राई करते हैं, थ्री टू जा सिक्स, माइनस करने पर वन, ऊपर से आया टू, फोर जा ट्वेल्व एंड थ्री थ्री जा नाइन। अगेन थ्री से करेंगे, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, ऊपर से आया थ्री वन टाइम। फिर थ्री से करेंगे जाएगा ट्वेंटी सेवन, थ्री से करेंगे जाएगा नाइन टाइम्स, थ्री से करेंगे थ्री टाइम्स और थ्री से करेंगे वन टाइम। तो यहाँ पर देखिए ट्रिपलेट बन रहे हैं, यहाँ पर आपके पास दो ट्रिपलेट बन रहे हैं। It means cube root of minus seven two nine is equal to minus हमने वैसे ही बाहर ले लिया, three into three into three into three into three into and three. तो यहाँ से देखिए माइनस एक थ्री आ गया बाहर into three, minus nine is your answer. ठीक है, थोड़ा सा ढंग से लिख देते हैं इसको, minus nine is the correct answer. तो स्टूडेंट्स अगर इसकी पीडीएफ आपको चाहिए, ठीक है, पीडीएफ जो है ये वीडियो अपलोड होने के बाद जो अपनी वेबसाइट है वहां पर अपलोड हो जाएगी। वेबसाइट का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही जो है अपना टेलीग्राम जो चैनल है वो भी आप ज्वाइन कर लीजिए। एक बार पीडीएफ अपलोड हो जाती है तो उसका अपडेट जो है वो मैं उस चैनल के अंदर डाल देता हूँ, उसका लिंक डाल देता हूँ, आप डायरेक्टली उस लिंक से जाके वो पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि हम जल्दी से जल्दी जो है सिलेबस जो है आपका कवर करें और आपकी अच्छे से अच्छे हेल्प करें। ठीक है, तो यहाँ पर है minus one seven two eight, one seven two eight लेते हैं, माइनस को हम एज इट इज छोड़ देते हैं। देखिए टू से करते हैं, एट जा सिक्सटीन, माइनस करने पर वन, ऊपर से आया टू, सिक्स जा ट्वेल्व, एट आया ऊपर से, फोर जा एट। अगेन टू से फोर टाइम्स पे eight, three times six, two times four. Again two से करते हैं, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, माइनस करने पर वन, ऊपर से आया टू ट्वेल्व, सिक्स टाइम जाएगा। अगेन टू से करते हैं, ये जाएगा आपका वन टाइम, ऊपर से आया देखिए वन, वन में डिवाइड नहीं कर सकते, जीरो करके सिक्स लेके आए तो यहाँ पर आ गया एट टाइम्स। अगेन टू से किया देखिए फिफ्टी फोर, फिर टू से करेंगे ट्वेंटी सेवन। अब ट्वेंटी सेवन में जो है टू का डिवाइड नहीं जाएगा तो हम ट्राई करते हैं थ्री से, ये जाएगा नाइन टाइम्स, अगेन थ्री से थ्री टाइम्स एंड थ्री से वन टाइम। तो यहाँ पर देखिए एक तो बन गया ट्रिपलेट टू का, अगेन एक और ट्रिपलेट बन गया टू का, उसके बाद एक ट्रिपलेट बना यहाँ पर हमारा थ्री का। तो इसे हम अगर लिखना चाहें तो हम इसे कैसे लिखेंगे, देखिए cube root of minus one seven two eight is equal to, minus को हम बाहर ले लेते हैं, two into two into two into two into two into two into three into three into three. अब यहाँ से जब बाहर निकलेगा तो क्या निकलेगा, minus cube root of, sorry cube root तो हम बाहर निकाल लेंगे इसको, तो minus two into two into three, two into two four, four into three twelve, तो minus twelve is your answer. तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, आंसर है आपके पास माइनस ट्वेल्व। नेक्स्ट देखिए question number three three seven five, question number seven क्या है, minus three three seven five divided by four nine one three, four nine one three. अब अगर आप देखें थ्री थ्री सेवन फाइव का जो है ना हमने अभी किया था, कौन से क्वेश्चन के अंदर किया था, थ्री थ्री सेवन फाइव का क्वेश्चन नंबर फोर में किया था, क्या होता है फिफ्टीन होता है। तो सिंपली हम यहाँ पर इसको कैसे लिखेंगे, देखिए लिखेंगे कैसे, ठीक है, इसको बाहर निकालने के लिए सिंपली आपका यहाँ पर आ जाएगा माइनस का फिफ्टीन। ठीक है, अब देखते हैं इसका फोर नाइन वन थ्री का। ठीक है, फोर नाइन वन थ्री का जब आप ट्राई करेंगे, देखिए सबसे पहले आप ट्राई करेंगे, यहाँ पर हम टू से तो कर नहीं सकते, थ्री से ट्राई करते हैं, थ्री से भी नहीं जाएगा, फाइव से नहीं कर सकते क्योंकि यूनिट डिजिट ना तो जीरो है और ना ही फाइव है, तो फाइव से भी नहीं कर सकते, सेवन से ट्राई करते हैं। तो ऐसे करते करते जब हम इसको ट्राई करेंगे सेवनटीन से, तो ये सेवनटीन से ही जाएगा। ठीक है, आप सब नंबर से ट्राई कर लीजिए, तो ये सेवनटीन जाएगा, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, माइनस करने पर आया आपके पास फाइव वन और ऊपर से आया थ्री, तो ये आ गया एट टाइम्स और ये फाइनली जाएगा नाइन टाइम्स। अगेन सेवनटीन से करते हैं, सेवनटीन वन जा सेवनटीन, माइनस करने पर देखिए आपके पास यहाँ पर आया three and eight eleven, one hundred nineteen और सेवनटीन सेवन जा वन हंड्रेड नाइनटीन, अगेन सेवनटीन वन जा सेवनटीन। तो यहाँ पर देखिए ये जो बॉटम में है इसका क्या आ जाएगा आपका ट्रिपलेट ऑफ सेवनटीन, उस ट्रिपलेट में से निकलेगा एक आपका सेवनटीन और फाइनली जो आपका आंसर क्या आ गया minus fifteen by seventeen. Next देखिए स्टूडेंट्स, देखिए कुछ क्वेश्चंस को आपको हिडन ट्रायल करना पड़ेगा और ये आज की वीडियो का साथ ही क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो है लास्ट क्वेश्चन है, क्या है five whole twenty three by sixty four, five whole twenty three by sixty four. सबसे पहले तो इसको हम कन्वर्ट करते हैं इम्प्रॉपर में, sixty four into five three twenty plus twenty three, ये आपके पास हो गया three hundred forty three divide by sixty four. अब यहाँ पर देखिए आपको थ्री फोर थ्री से कुछ याद आ रहा होगा, अगर आपको याद नहीं आ रहा तो अपने इसको कर लेते हैं। देखिए ये जाएगा आपका सेवन से, सेवन से जाएगा सेवन फोर जा twenty eight, six sixty three, seven nine जा सिक्सटी थ्री, अगेन सेवन से सेवन टाइम, सेवन से वन टाइम। तो आप जब इसका cube root करेंगे तो ऊपर तो आपके पास आएगा सेवन और देखिए डिवाइड में सिक्सटी फोर है, सिक्सटी फोर भी देख लेते हैं। देखिए टू से जाएगा थर्टी टू, फिर टू से जाएगा सिक्सटीन, टू से जाएगा एट टाइम्स, टू से जाएगा यहाँ पर फोर टाइम्स, टू से टू टाइम्स एंड टू से वन टाइम्स। तो यहाँ पर देखिए दो ट्रिपलेट बनेंगे, एक तो ये और दूसरा ये। तो देखिए two into two it means four, so seven by four is your correct answer students. तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट का जो आंसर है आपके पास क्या है, सेवन बाई फोर है। तो इसी के साथ जो है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट हो चुका है। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much, have a nice day, bye bye.